नमस्कार, मैं हूं कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं live tv samachar। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों।
खबर गोंडा जनपद से, जहां पर टेढ़ी नदी में नहाने गए बच्चे डूबने से हुई मौत। आपको बताते चले कि नवाबगंज थाना क्षेत्र के नंदनी नगर भोपतपुर गांव के निवासी हरिनारायण कसौधन का 10 वर्षीय पुत्र प्रतीक अपने दोस्त आदित्य मिश्रा उम्र 9 वर्ष पुत्र अरविंद के साथ दिन में 2 बजे घर के पीछे बह रही टेढ़ी नदी पर नहाने गया था कि नदी के किनारे पर लगी नौकाओं पर वह खेल रहा था कि अचानक संतुलन बिगड़ने से वो नदी में गिरकर गहरे पानी में डूब गया। घटना से घबराए आदित्य ने घटना की सूचना प्रतीक के घर वालों को दी। वहीं मौके पर पहुंचे ग्राम प्रधान पप्पू यादव ने पुलिस को सूचना दी और गांव वालों की मदद से डूबे हुए बच्चे को निकालने का प्रयास किया गया, लेकिन बच्चा नहीं मिला। सूचना पर पहुंची पुलिस ने गोताखोरों को बुलवाकर रेस्क्यू शुरू किया। लगभग 15 मिनट के बाद गोताखोरों को बच्चे का शव नदी के किनारे मिला। प्रभारी निरीक्षक अरुण कुमार द्विवेदी ने कहा कि शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए गोंडा भेज दिया है। वहीं इस हृदय विदारक घटना से घर परिवार में कोहराम मचा हुआ है। स्थानीय लोग भी सकते में हैं। मृतक दुर्जनपुर में स्वामी विवेकानंद स्कूल में कक्षा 1 का छात्र था और 4 बहनों में अकेला भाई था। इसके पूर्व बीते 15 नवंबर को भी जैतपुर गांव के पटपरगंज में दाह संस्कार में शामिल होने गया। नवाबगंज कस्बे का रोहन कुमार भी नहाते समय डूब गया था, जिसका शव 3 दिन बाद नदी में उतराता मिला था।